कि वेल्कम बैक बहुत-बहुत सागत आपका टैग बाइट में आज को जो टॉपिक है वह हमारा इंस्टॉलिंग एंड कन्फिगरिंग एक्टिव डिरेक्ट्री तो छलिए स्टार्ट करते हैं कि अध्यक्टिव डिरेक्ट्री एक्टिव डिरेक्ट्री टैड वर क्या आपके यूजर्ट्री की इंफोर के इंफ्पिटर के इंफिटर करता है Centralized Database of Object Active Directory का जो database होता है वो हमारे centralized होता है और object का मतलब है कि जो हमारे network में जो users, groups और computers होते हैं इनको हम Active Directory में object कहते हैं Centralized Management of Resources आप Active Directory के थुरू अपने resources को centralized manage कर सकते हैं Resources से मतलब है कि आपके network पे जो share folders होते हैं, printers होते हैं इनको हम network resources कहते हैं इन चीज़ों को हम Active Directory के तुरूप manage कर सकते हैं What is the purpose of Active Directory? Active Directory का क्या purpose होता हम इसको network में क्यों use करते हैं? A server running Active Directory domain services is called domain controller मतलब हमारी Active Directory domain services जिस machine पे जिस system पे store होती है या जिस system पे run हो रहे होती है उसको हम domain controller कहते हैं मतलब एक system है मार लीजी हमार एक server है इस server के उपर जब तक हम Active Directory services install नहीं करेंगे तो यह domain controller नहीं बनेगा After Active Directory installation हमारा यह server है यह domain controller बन जाता है domain controller का use जो होता है वो आपके network में रखे हुए resources को use करने के लिए किया जाता है means its authentication and authorized to all users and computers in Windows domain type network मतलब domain controller के थुरू आप अपने users को authenticate कर सकते हैं कि network पे रखे हुए resources को कहां से users access कर सकता है a single sign-on environment a single sign-on environment का मतलब है कि आपके पास एक single username और password होता है जिसके थुरू आप network में रखे हुए resources को use कर सकते हैं इसको आप exam के थुरू समझते हैं माल दीचिये कि हमारे पास एक file server पढ़ा है network पे इसे ही हम file server को consider करते हैं इस file server पे हमारे कुछ data पढ़ा हुआ है और इस data को access करना है मुझे तो इस data को access करने के लिए मुझे इस server के उपर कोई अलग से username और password नहीं create कर पढ़ेगा मैं अपने domain environment में जो मैं user id क्रेट करूँ हुआ उस single user id password के थुरू मैं उस data को access कर सकता हूँ इसको हम एक अलग example पे थुरू भी समझते हैं जैसे कि हमारे पास Gmail की ID होती है तो जो हमारे पास Gmail की जो ID होती है जैसे example xyz at gmail.com तो इस ID के थुरू मैं Facebook भी access कर सकता हूँ इस email ID के थुरू मैं हमारा Twitter account, Google Plus इस तरह के account को मैं access कर सकता हूँ तो single sign in का मतलब होता है कि आप एक single username और password के थुरू आप network में कहीं भी login कर सकते हैं using large network environment obviously इसका जो use होता है वो बड़े network के लिए क्या राता है मतलब की जैसे कि अपने पास मान लीजे कि हमारे पास hundred of thousand of nodes का network है nodes का मतलब हमारे network में जो network devices होते हैं उनको nodes कहते हैं तो जो nodes हो है मानेजे 2000 network का nodes है हमारे पास जो 2000 network का nodes है तो मेरे पास यह possibilities नहीं है कि मैं सभी system में जा जा जाके कि मैं user ID password create करूँ किसी लिए हमारा activity को use के दाता कि जितने भी users ID जो passwords होंगे वो हमारे activity में बनेंगे और उस ID का धुरू मैं 2000 system में से कहीं पर बैठके login कर सकता हूं centralized group policy centralized group policy का मतलब है कि हमारे पास एक feature होता है group policy का activity अंतर जिसके थुरू हम अपने users को computers को control करते हैं जैसे कि माल लीजे कि मेरे पास एक user है और एक user जो है वो पैंडर लेका अपने साथ और data copy करके चला जाता है तो इस तरह के restriction को रखने के लिए group policy को use कर सकता हूं तो group policy एक feature होता है जिसका use अपने environment में रखे network resources users को control कर सकते हैं चलिए हम एक picture के जरीए सबीची को समझते हैं यह हमारे एक activity का environment है जहांपे हमारे PC है एक print server रखा हुआ है एक file server रखा हुआ है जहांपे हमारे data अगारा store है एक ही हमारे domain controller है जिसमें हमारी ADJS की services जो है stall है अब हमारा जो user 1 हा user 2 है मतरा दो user बने हैं जो कि हमारे domain controller में ही बने होंगे अब user 1 है जो PC1 में login करना चाहता है तो जैसे ही user 1 PC1 में login करेगा अपने username और password से सबसे पहले request हमारे इस domain controller के पास आईग एक सेकिंद मैं अपको बताता हूं माल यह user है हमारा यह user यहाँ पर login करता है अपने username पासवर्ड एंटर करता है तो उसके बाद पीसी की जो request है वह यहाँ पर आएगी और जो username पासवर्ड एंटर किया होगा वह डिरेक्टिज सर्विस जो हमारे ADD server है वह अपने database में चेक करेगा क्या user 1 जो है मेरे database में है या नहीं है और उसका password जो इसने एंटर किया है वो प्रेक्ट है या नहीं है अगर वो fulfill हो जाती है अगर वो okay होता है तो यह server इस PC में इस user को login करने के लिए authentication प्रोवाइट कर देगा यानि हमारे जितने भी users हम बनाएंगे वह सारे के सारे हम इस domain control में बनाएंगे अब single sign on का मतलब है कि अब जब हमने बात की सिंगल sign on को आप यहां पर रखके देखते हैं मान लिजिए मारे पर से एक print server है और यह के file server है इस file server के पास हमारा data पड़ा हुआ है अब इस data को user to access करना चाता है तो इस server के उपर मुझे कोई अलग से username पासफ़र्ट करेट नहीं करना पड़ेगा मैं simple इसके run command पर आऊँगा और जो भी data में ने share किया हुआ यहां पर मैं access कर सकता हूँ और group policy की बात करें यहां पर group policy की बात करतें जो मैं बात कीते भी group policy ग्रूप policy क्या होता है मालने कि यह user है यह user login करता सिस्टम पे और इस printer को use करता है और at a time उसके बाद यह user 2 भी है PC1 में login करता है और वो भी इस print server को access करता है through group policy मैं इस चीज़ को control कर सकता हूँ कि मैं नहीं चाहता कि यह user 2 जो है इस print server को access कर सके तो इस चीज़ को restrict करने के लिए हम group policy का use करते हैं तो यह सारे के सारे features हमारे active directory में होते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही है नेक्स लेक्चर में जो हम वह हम activating instruction देखेंगे आज के lecture में आपको किसी भी तरह के doubts है किसी तरह के query है तो आप मुझे comment कर सकते हैं मुझे मुझे खुशी होगी मैं चीज़ को पर आपको reply करूँ मैं आपके doubts को clear कर सकूँ तो मिलते हम पर next video में ओके बबाई and check care और मुझे जाते हैं teşekkür है भीज़र आपके तरह को सकते हैं में झाट बंदे ।